अब बात करते हैं पंक्चर साइट रिलेटेड इश्यूज। ज़्यादातर पंक्चर साइट जहाँ पे angioplasty की जाती है हाथ से और पाँव से, वो एरिया में कभी-कभी लाली हो सकती है, सूजन हो सकता है, पेन हो सकता है, कुछ दिन तक ब्लड के चकत्ते बन सकते हैं। तो उस चीज़ों में आपको थोड़ा कुछ भी अगर प्रॉब्लम ज़्यादा लग रहा है, इन्फेक्शन वगैरह हो रहा है, तो एंटीबायोटिक्स लगानी, एंटीसेप्टिक्स लगानी है। ज़्यादा इन्फेक्शन हो रहा है तो डॉक्टर से पूछ के एंटीबायोटिक्स लेनी है। आ, कुछ भी प्रॉब्लम लगे, ज़्यादा ब्लीडिंग वीडिंग का कुछ साइड इफेक्ट लगे या पेन ज़्यादा हो तो आपके डॉक्टर के साथ कंसल्ट करिए। आ, जो प्लास्टर हाथ में लगाया जाता है वो एक दिन के बाद निकाला जा सकता है, पाँव में जो लगाया जाता है वो भी एक दिन के बाद निकाला जा सकता है। उसके बाद वहाँ पे कोई ड्रेसिंग वगैरह करने की ज़रूरत नहीं, आप बैंडेड वगैरह भी लगा लें एक दो दिन तो चलेगा, उसमें कोई डीप इंजरी तो नहीं होती है तो इसलिए कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। अगर वहाँ से कोई इन्फेक्शन हो रहा है, कोई पस हो रहा है, कोई सीरियस डिस्चार्ज हो रहा है, कोई ब्लीडिंग हो रही है, तो डेफिनेटली आपको डॉक्टर को मिलने की ज़रूरत है। अगर कोई कारण से वहाँ पे पल्स नहीं आ रही है या कोई कारण से बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है या कोई कारण से वो एरिया फूल गया है, गुब्बारा जैसा फूल गया है, तो फिर आपको डॉक्टर को दिखाने की ज़रूरत है। उसमें एक डॉपलर टेस्ट करके देखा जाएगा कि वहाँ पे कोई सूडो एन्यूरिज्म वगैरह तो नहीं हो गया है, जिसको सेपरेटली डील करने की ज़रूरत पड़ सकती है। आ, इसके बाद हार्ट अटैक से रिलेटेड या angioplasty रिलेटेड सिम्टम्स लोगों को क्या हो सकते हैं? आ, कुछ कुछ लोगों को थोड़ा चलने पर सांस फूल सकती है, ये ज़्यादातर हार्ट का फेलियर हो जाता है, इससे वजह से भी हो सकता है। टिकाग्रेलर एक मेडिसिन है, इसके साइड इफेक्ट से भी हो सकता है। इस बारे में हमने सेपरेट वीडियो किया जो कि आप चैनल पर देख सकते हैं। मेडिसिन आपको कंटिन्यूसली लेते रहना है। कार्डियक मेडिसिन से रिगार्डिंग भी हमने एक सेपरेट वीडियो किया है जो कि आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। मेडिसिन का पर्पस क्या है और कौन कौन सी मेडिसिन आपको चलेगी। अगर मेडिसिन रिलेटेड कोई साइड इफेक्ट हो तो आपको डॉक्टर के साथ डिस्कस करना है। खांसी अगर होती है तो खांसी के भी बहुत सारे कारण हो सकते हैं, दवाओं के साइड इफेक्ट से हो सकता है, हार्ट फेलियर की वजह से हो सकता है, इन्फेक्शन की वजह से हो सकता है, एस्थमा वगैरह प्रेसिपिटेट हो तो उस वजह से हो सकता है। इस बारे में भी हमने एक सेपरेट वीडियो किया है जिसमें इसमें डिटेल में डिस्कशन किया है, आप वो भी हमारे चैनल पर देख सकते हैं। ऑब्वियसली देखिए ये सारे टॉपिक्स के डिटेल में अगर मैं इस टॉपिक में जाऊंगा तो ये टॉपिक कई घंटों का हो जाएगा, इसलिए हर टॉपिक को या सब टॉपिक को मैंने सेपरेट वीडियो का आपको लिंक दे रहा हूँ, तो आप उस पर जाके उसको डिस्कस कर देख लें या उसको प्रॉपरली उस पर जो विचार है, आपको जो भी प्रॉब्लम है उसको देख ले तो ज़्यादा अच्छा है। क्योंकि ऑब्वियसली ये सारे प्रॉब्लम्स जैसे कि सांस फूलना, कमज़ोरी लगना, खांसी होना, वो हर एक व्यक्ति को नहीं होता। तो अगर मैं पूरी डिस्कशन एक ही टॉपिक में करूँगा तो आपको थोड़ा इरेलीवेंट लगेगा, तो इसलिए जिनको भी जो प्रॉब्लम है आप उस हिसाब से मेरे चैनल पर वीडियो है आप देख सकते हैं। उसके लिए एक सेपरेट वीडियो ज़्यादातर साइड इफेक्ट्स के लिए या प्रॉब्लम्स के लिए हमने किया है। अगर किसी को भूख नहीं लग रही है तो भूख बढ़ाने की सिरप ले सकता है। कमज़ोरी चक्कर वगैरह अगर हो रहा हो तो आप आ, थोड़ा पानी और नमक ज़्यादा ले तो उसमें अच्छा है, तो उसमें कई बार लोगों का बीपी अगर कम होता है तो चक्कर आ सकता है। कमज़ोरी और चक्कर के बारे में भी हमने एक सेपरेट वीडियो किया जो कि आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। अगर व्यक्ति को angioplasty के बाद बहुत ज़्यादा कमज़ोरी लग रही है तो ज़्यादातर वो बीपी कम होने की वजह से, दवाओं के साइड इफेक्ट की वजह से, या हाइड्रोस्टैटिन्स जो दिया जाता है उस दवा के साइड इफेक्ट से हो सकता है, तो इसको आपको डॉक्टर के साथ डिस्कस करना है। नॉर्मल हृदय गति angioplasty के बाद 60 टू 100 के आसपास रहे तो ठीक है, 50 तक भी अगर नहीं मेंटेन रह रही है तो दिक्कत नहीं है। 40 से अगर नीचे जाए या 100 120 से ऊपर जाए तो आपको डॉक्टर से डिस्कस करना है। ज़्यादातर 50 टू 70 के बीच में रहे तो वो स्टैंडर्ड माना जाता है, हार्ट को उसमें रिलैक्स होने का थोड़ा टाइम मिलता है और heart failure comparatively better respond करता है, ऐसा काफ़ी स्टडीज़ ने शो किया है। अगर किसी व्यक्ति का बीपी बहुत ज़्यादा हाई है तो आपको पुरानी दवाइयों को लेने से पहले भी एक बार डॉक्टर से डिस्कस करना है कि कौन सी दवाएं कंटिन्यू रखनी है, कौन सी बंद रखनी है। बीपी लो है तो भी ध्यान रखना है, क्योंकि अगर आपका बीपी ज़्यादा लो है तो आ, ऐसा तो नहीं है कि आप पुरानी दवाइयाँ भी साथ में ले रहे हो बिना डॉक्टर से पूछे, तो वो सब चीज़ों को डिस्कस करना है। कई बार क्या है, डायूरेटिक्स या पेशाब बढ़ाने वाली दवाइयों से भी बीपी कम हो सकता है, या कई बार हार्ट अटैक के बाद पंप फंक्शन कम होने की वजह से बीपी कम हो सकता है। तो ये सारी चीज़ों में दवाइयों का क्या रोल है वो आपको आपके डॉक्टर के साथ डिस्कस करना है। हर स्पेसिफिक साइड इफेक्ट जो आपको होता है उसके लिए आपको अलग तरह से आपको डिस्कस करने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि हर चीज़ों के कारण अलग होते हैं। आपको जो भी हो रहा हो उस हिसाब से आप मैनेज कीजिए। किसी किसी को पेशाब में जलन हो सकती है या पेशाब अटक सकती है, ये भी मेडिसिन से साइड इफेक्ट में हो सकता है। S G L T two inhibitor जो हम हार्ट फेलियर के लिए देते हैं उससे पेशाब में जलन हो सकती है, और बीटा ब्लॉकर्स वगैरह से पेशाब थोड़ी अटक सकती है, खासकर उम्र दराज मेल पेशेंट्स में। तो वैसा कुछ अगर आपको लग रहा है तो डॉक्टर के साथ डिस्कस कीजिए, दवाओं का डोज थोड़ा एडजस्ट करना पड़ेगा। आ, अगर किसी को डाइट चेंज करने वगैरह जैसे कॉन्स्टिपेशन ज़्यादा हो रहा है तो हाई फाइबर डाइट ले, जितना ज़्यादा फाइबर वाला डाइट लेंगे उतना अच्छा है। आ, उसमें क्या है आपका कॉन्स्टिपेशन वगैरह कम होगा। कई लोग को क्या है पाइल्स वगैरह का पुराना प्रॉब्लम होता है, तो जैसे ही वो अपनी मेडिसिन को बंद करते हैं या चेंज करते हैं या उनका डाइट चेंज हो जाता है तो ब्लीडिंग चालू हो जाती है। खून पतला करने की दवाओं से भी ब्लीडिंग हो सकती है। तो अगर वैसा कुछ हो रहा हो तो डॉक्टर के साथ डिस्कस कीजिए, दवा का डोज कम कीजिए, हाई फाइबर डाइट लीजिए, ज़्यादा पानी लीजिए, तो ये प्रॉब्लम कंपेरेटिवली कम हो जाएगी। Angioplasty से रिलेटेड वैसे बहुत सारे इश्यूज है, बहुत सारे टॉपिक्स है, हर एक टॉपिक को एक सेपरेट डिस्कशन में किया जा सकता है कि ये हो रहा है तो क्या, वो हो रहा है तो क्या। तो वो काफ़ी हमने ऑलरेडी वीडियोज़ इस बारे में किए हैं, कुछ कुछ चीज़ें इस आ, में वीडियोज़ में बाकी सबके साथ ओवरलैप होंगी डेफिनेटली, तो आ, वो वीडियोस को भी आप चाहे तो देख सकते हैं, तो आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग मिल जाएगा कि क्या आपको प्रॉब्लम है, उसमें क्या करना है। आज के टॉपिक में हमने बेसिक चीज़ों पर बात की, angioplasty के बाद डाइट कैसा होगा उसमें मैं सेपरेट वीडियो किए हैं, साइड इफेक्ट्स के बारे में सेपरेट वीडियोस किए हैं और स्टेंट रिलेटेड इश्यूज़ पर भी सेपरेट वीडियोस किए, और इन हॉस्पिटल पेशेंट को जो प्रॉब्लम्स होती है उस बारे में भी सेपरेट वीडियो किया है। तो ये सारी चीज़ आपको मेरे चैनल पर अवेलेबल है, आप इनको मेरे पोस्ट angioplasty जो प्लेलिस्ट है angioplasty रिलेटेड उसमें सारे वीडियोज़ आपको मिल जाएंगे, तो आप उस पर देख सकते हैं। हमारे चैनल का बेसिक पर्पज़ ये है कि हार्ट और हेल्थ से रिलेटेड साइंटिफिकली करेक्ट इन्फॉर्मेशन हम आपके लाते हैं, ताकि इस तरह के कंटेंट के लिए आपको भटकना नहीं पड़े, आपको डॉक्टर्स और फ्रेंड्स और रिलेटिव्स पर डिपेंडेंट ना होना पड़े। डॉक्टर्स कई बार टाइम कंस्ट्रेंट की वजह से सारी चीज़ें नहीं बता पाते हैं और फ्रेंड्स और रिलेटिव्स से मिली हुई इन्फॉर्मेशन कई बार आधी सही आधी गलत होती है, जिसको फॉलो करने से फ़ायदा होने के बदले नुकसान हो जाता है। ज़्यादातर पोस्ट angioplasty चीज़ें आज के मैंने टॉपिक में कवर की है, पर आपके कोई भी कमेंट्स, क्वेरी, सजेशंस है या कोई चीज़ आपको लगता है मैंने मिस किया है तो हमें बताइए, हम कोशिश करेंगे नेक्स्ट टाइम उसे कवर करें।
यदि आपको हमारे चैनल का कॉन्सेप्ट अच्छा लगता है तो वीडियोस को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यदि आपकी कोई कमेंट्स क्वेरीज है तो हमें उनके बारे में बताइए। और यदि आपको लगता है कि ये वीडियोस आपके फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के लिए यूज़फुल है तो लिंक को उनके साथ share कीजिए। अंत में मैं Dr Navin Agrawal तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने टॉपिक को एंड तक देखा और आपको डेफिनेटली इससे कुछ सीखने को मिला होगा। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं उन्हें रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें इंस्पायर और मोटिवेशन मिल करें इस तरह से। और जो लोग इस कंटेंट को इंग्लिश में देखना चाहते हैं उनके लिए recently Dr Navin Agrawal cardio care English करके हमने चैनल स्टार्ट किया है। आप उस कंटेंट को over a period of time English में भी देख सकते हैं।